Hello guys, welcome back to my YouTube channel. So guys, इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाली हूँ अपना IBPS RRB clerk का SCORE CARD. सो ये PRELIMS का SCORE CARD होने वाला है और 2021 का, ठीक है, जो कि मैंने एग्ज़ाम दिया था और मैंने जो फॉर्म भरा था यूपी से, क्योंकि मैं यूपी से ही बिलोंग करती हूँ तो मैंने यहीं से ही फॉर्म भरा था। तो इस बार आप देख ही सकते हैं कि यूपी में कितनी कम वैकेंसीज़ गई थी, मतलब है वैकेंसीज़, ठीक है। सो, इस SCORE CARD से आपको ये पता लग जाएगा अगर यूपी में थोड़ी बहुत ज़्यादा भी वैकेंसीज है तो CUTOFF पे कुछ फ़र्क नहीं पड़ने वाला। सो, लोगों को ये डाउट है ना कि हमें फॉर्म कहाँ से भरना है। सो, आप ये SCORE CARD देख लीजिएगा, फिर आपको पता लग जाएगा कि अगर आप फॉर्म यूपी से भरते हैं या फिर मतलब कि कम वैकेंसीज है ज़्यादा वैकेंसीज है तो यहाँ की CUTOFF है ना इतनी ही रहती है, ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता CUTOFF का, क्योंकि कंपटीशन यूपी में ऑलरेडी बहुत हाई है, ठीक है। और बाकी मैं आपको थोड़ा बता देती हूँ कि कैसे कैसे एग्जाम को सॉल्व करना चाहिए जो आप अच्छे मार्क्स ला सकते हैं। सो SCORE CARD देखते हैं। सो, ये है मेरा SCORE CARD. सो, मेरा नेम Bhawana Garg, ठीक है, जनरल कैटेगरी से फिल किया था, उत्तर प्रदेश से फिल किया था। अगर रीजनिंग की बात करें तो मेरे मार्क्स थे 38.75 आउट ऑफ 40। इसकी जो सेक्शनल CUTOFF थी दैट इज़ 23.25। अगर न्यूमेरिकल एबिलिटी की बात करें 22.50 is the sectional cut off and I got 36.75। और जो ओवरऑल CUTOFF गई थी वो गई थी 76.50 एंड जो मेरे मार्क्स थे वो थे 75.50। सो आप देख सकते हैं कितने कम मार्क्स से रह गया है और ये आउट ऑफ 80 है। मार्क्स तो अच्छे ही आए थे 75.50, लेकिन CUTOFF जो है वो ज़्यादा ही चली गई थी इसकी, क्योंकि क्या हुआ था, बड़ौदा यूपी ग्रामीण बैंक ने पहले वैकेंसीज डाली थी, देन PRELIMS के टाइम मतलब जब रिजल्ट आने वाला था तो उसके टाइम पे ये विड्रॉ कर ली थी, जिसकी वजह से CUTOFF पे बहुत अफेक्ट पड़ा था और CUTOFF जो है बहुत हाई चली गई थी। तो आप देख ही सकते हैं कि मतलब वैकेंसीज पहले थी फिर विड्रॉ कर ली और इस बार जो है मतलब बड़ौदा यूपी ग्रामीण बैंक ने रिपोर्ट ही नहीं करी। सो चांसेस है कि वो रिपोर्ट करेगा, मतलब वैकेंसीज तो डेफिनेटली डालेगा ही, क्योंकि एनआर लिखा है वहाँ पे। अब बाकी हम स्ट्रैटेजी की बात कर लेते हैं। अगर रीजनिंग की बात करें सो पेपर जो है बहुत ईजी आता है। ओनली आपकी जो चीज़ यहाँ पे मैटर करती है वो है आपकी एक्यूरेसी प्लस स्पीड। तो स्पीड तो होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब क्वेश्चन ये उठता है कि हम कहाँ से प्रैक्टिस करें सेम लेवल की। सो, अगर आप प्रीवियस ईयर के अड्डा के मॉक्स देखें सो बिल्कुल एग्जाम लेवल पर डिपेंड है, मतलब पूरा एग्जाम लेवल है rrb clerk के। आप आराम से उसके अंदर 75 प्लस स्कोर ला सकते हो, तो आप वहाँ से प्रैक्टिस कर सकते हो। बाकी अड्डा के क्विजेज आते हैं डेली बेसिस पर, तो आप वो भी दे सकते हो। बाकी सेक्शनल टेस्ट जो है वो भी दे सकते हो। बिल्कुल जो लेवल है वो आपका rrb clerk एग्ज़ाम जैसा ही लेवल है जो मुझे लगा, ठीक है। अड्डा मैंने दिया था क्योंकि अड्डा ही दिया था मैंने पिछली बार, और अभी तो अड्डा के मॉक्स जो हैं वो आपके आएंगे 24 जून से स्टार्ट होंगे आना।
क्योंकि मैंने उनसे पूछा था तो उन्होंने बोला ट्वेंटी फोर जून से वो अपलोड करना स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। बाकी प्रैक्टिस मॉक का जो लेवल होता है वो थोड़ा सा डिफ़िकल्ट होता है और ग्रेड अप तो बहुत ही ज़्यादा टफ होता है, क्योंकि मैं अभी फ़िलहाल ग्रेड अप दे रही हूँ और ग्रेड अप में स्कोर करना काफ़ी डिफ़िकल्ट हो जाता है। मतलब अगर आपका फोर्टी फाइव प्लस आ रहा है ग्रेड अप के अंदर सो काफ़ी सही है, क्योंकि जो क्वांट है वो काफ़ी मतलब कैलकुलेटिव बनाते हैं वो, ठीक है। और मैं अभी फ़िलहाल R R B P O के टेस्ट दे रही हूँ। सो, बाकी अगर आप भी दे रहे हैं R R B P O का ग्रेड अप से तो SCORE CARD ज़रूर शेयर कीजिएगा कितना आ रहा है आपका स्कोर, ठीक है, सेक्शनल में रीजनिंग और क्वांट में। बाकी जो लेवल है मैंने ऑलरेडी वैसे वीडियो डाला हुआ है ग्रेड अप का, जो मेरा स्कोर आया था आप देख सकते हैं वहाँ पे, ठीक है, कल ही डाला था। सो, अगर एप्टीट्यूड की बात करें न्यूमेरिकल एबिलिटी, तो इसमें भी आपको प्रैक्टिस बहुत ज़्यादा करनी पड़ेगी, क्योंकि पहले जो मेरा अरिथमेटिक था ना काफ़ी मतलब मुझसे सॉल्व ही नहीं होता था, फिर बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस करी। स्पेशली जो मैंने प्रैक्टिस करी है वो प्रैक्टिस मॉक से करी है, जो उसमें आ, मतलब टॉपिक वाइज क्विजेज़ होते हैं ना, आ, जैसे क्वांट का आप जाएंगे सेक्शन में तो उसमें टॉपिक वाइज क्विजेज़ होते हैं जिसके अंदर word problem, number series, approximation, simplification, wrong number series सब मिल जाएगा आपको, जो भी हमारे मतलब एग्जाम में आते हैं। सो, आप वहाँ से प्रैक्टिस कर सकते हैं, डेफिनेटली बहुत ज़्यादा हेल्प होगी, क्योंकि ये मुझको बहुत ज़्यादा हेल्प किया है अच्छा स्कोर करने में, ठीक है। अब इसमें नंबर नहीं आया क्या कर सकते हैं, लेकिन हाँ स्कोर तो मैं स्कोर से तो अपनी सेटिस्फाइड थी इसमें। बाकी इस बार R R B P O देते हैं, देखते क्या होता है। और बाकी अच्छी प्रैक्टिस आप भी कीजिए और डेफिनेटली क्रैक हो जाएगा एग्ज़ाम। बस इसमें आपकी स्पीड और एक्यूरेसी मेंटेन रखनी है आपको, और कुछ नहीं है। और बाकी नॉर्मलाइजेशन, कभी-कभी नॉर्मलाइजेशन से भी प्रॉब्लम हो जाती है, क्योंकि हम अच्छा करके आते हैं लेकिन मतलब हमारा स्कोर जो है कभी तो बहुत ज़्यादा कम हो जाता है, इसकी वजह से हमारा मतलब अटैम्प्ट सही रहता है, एक्यूरेसी भी सही रहती है, लेकिन नॉर्मलाइजेशन की वजह से सिलेक्शन नहीं हो पाता कभी-कभी। सो ये भी एक प्रॉब्लम है। सो गाइज़ आप ज़रूर बताइएगा कि आपका कितना स्कोर था इसके अंदर। सो बाकी I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, अगर अच्छी लगी तो ज़रूर लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, bye bye.